नमस्कार दोस्तों, निउस रिपोर्ट की तरफ से बहुत बड़ी निउस हांत लग रहे हैं आपके CISC के और CBSC के सेमेश्टर्टर्म टू बोर्ड इग्जामनेशन को लेके आज दोस्तों, आज स्क्रिन में आपको हम प्रूप के साथ साथ ये दिखाएंगे कि CBSC के कलाश 10th और 12 और CISC के कलाश 10th और 12 के बोर्ड इग्जामनेशन कैसे कंड़क्ट होने जा रहे हैं कि कैंसिल होने जा रहे हैं आज हम आपको अपने आज की इस वीडियो में दोस्तों, ये बताएंगे कि CBSC और CISC के कलाश 10th और कलाश 12 के जितने भी इस्टुडेंट हैं उनके इग्जामनेशन कैंसिल हो सकते हैं क्योंकि दोस्तों, न्यूज मीडिया के रिपोर्ट की माने आपको इस केम दोस्तों जैसा की प्रूब दिख रहा होगा न्यूज रिपोर्ट की दरब से ये जानकारी मिल रही है कि COVID-19 के 4th wave, यानि कि चाउती लहर के बढ़ने से जो साइन दिख रहे हैं, जो स्ट्रॉंग साइन दिख रहे हैं कि COVID-19 के 4th wave बहुत तेजी से हम पे अटाइक कर रहा है जैसा की आप लोगों न्यूज में कहीं न कहीं देखा होगा कि ये जो COVID-19 का XE variant है या दोस्तों बच्चों पर इतना अधिक प्रभावी है मेरे बच्चों कहने के मतलब से हैं कि एडर्ट जितने भी प्रभावी है बहुत जलदी उनको अपने संपर्क में ले लेता है ऐसे में न्यूज रिपोर्ट की माने हैं तो दोस्तों आपके 2022 के बोर्ड इग्जामनेशन को लेके बहुत बड़ी इंफार्मेशन हाथ लगी है आपके CBSC यानि कि Central Board of Secondary Education और CISC यानि कि Council for the Indian School Certificate Examination इनके 10th or 12th के Board Examination जो कंड़क्ट होने वाले हैं दोस्तों उनको काइंसिल किया जा सकता है पूरी पूरी बाते सामने आ रही है क्या मामला है क्या मुद्दा है पूरी जानकारी हम आपको आज के इस वीडियो में बताएंगे और आपको पूरी के साथ स्क्रीम में दोस्तों सब कुछ दिखाएंगे कि आखिद जितने भी न्यूज मीडिया चाइनल्स हैं चाहें NDTVH के सान आज तक ABP News, G News या जितने भी बड़ी बड़ी न्यूज मीडिया कंपनी हैं वो कैंसिल दा सेमेस्टर टू ए टर्मटू बोर्ड इग्जामनेशन 2022 के ट्रेंड को लेके बातें कर रहे हैं कल की न्यूज रिपोर्ट की माने तो दोस्तों जो न्यूज रिपोर्ट आई सी टीवी ने भारत अवरस की तरप से उसमें बोला गया था कि सोसल मीडिया में यानि की ट्विटर में बहुत जोरो से हैस्टेग कैंसिल अवर बोर्ड इग्जामनेशन 2022 के ट्रेंड चल रहा था जिसको देखते हुए वी बातें गवर्मेंट तक पहुंच रही है और गवर्मेंट अफिजिया से अभी तक हाला हैं कि कुछ बातों को कलेरिफाई नहीं किया गया है लेकिन आपके 2022 के बोर्ड इग्जामनेशन जो क्लास्टेंट क्लास्टल्स के होने वाले हैं CBSC और CSC के वो कैंसिल हो सकते हैं दोस्तों वी थीन वन और टू डेज क्योंकि दोस्तों जिस तरह से COVID-19 के बढ़ते ग्राप को देखते हुए आपके semester 2 या term to के board examination जो प्रभावी हैं दोस्तों उसको लेके आपके board examination की जो चीजें हैं उनको इंप्रूब गिया जा सकता है अब मैं दोस्तों आपको इसक्रेल में कुछ प्रूब दिखाऊंगा जिसके मदद से आपको जानकारी मिल जाएगी कि आपके semester 2 या term to के board examination के साथ क्या होने वाले The Central Board of Secondary Education यानि की CBSC Class 10th and 12th and term to के जो board examination उसके होने वाले हैं उसको पूरी तरह से कैंसिल करने की बातें चल रही हैं CBSC के वालों बच्चो के लिए According to the latest media reports जैसा कि आपको इससे में दिख रहा होगा In the view of fourth wave of coronavirus, the board official can make a big announcement on the conduction of the examination in the next or two days यानि कि board examination के conduction को लेके जो जो बातें दोस्तों front में आ रही हैं उसको चलते CBSC के board examination को अधिक से अधिक chances हैं कि कैंसिल किया जा सकता है अब ऐसे में दोस्तों किन बातों पर गवर किया जाना है उन पर भी मैं आपको बताई देता हूँ यहाँ पर दोस्तों बोला गया है कि COVID-19 के अचानक से बढ़ते ग्राप को देखते हुए कुछ country में ऐसे places हैं जिनको अगली तरफ से यानि कि उनको लीड किया जा रहा है कैंसिलेशन के लिए और board examination को पूरी तरह से कैंसिले पोश्पोन करनी के लिए यहाँ पे school have become empty in many cities including the national capital दिल्ली due to the fear of coronavirus यानि कि जो भारत की राजधानी है जो दिल्ली है वो खाली हो गई है उसके school खाली हो गई है COVID-19 के डर के वज़ा से बच्चे tutor में trend चला रहे हैं हैस्टेग students life matter हैस्टेग कैंसी लवर board examination 2022 अब इसको लेके government में यह आपके board examination conduction bodies है इन पे क्या effect पड़ेगा क्या यह दोस्तों आपके semester to your term to board examination को लेके आपको लगता है यह कोई ऐसा फैसल सुनाएंगे जिससे बच्चों के भविस की चिंता खतम हो जाए जिससे बच्चे डर रहे हैं COVID-19 के infected होने से क्या आपको लगता है कि COVID-19 के infection से उनको खतरा बचा जा सकता है दोस्तों जैसे कि आपको मालूम होगा जितने भी student है उनमें सलगवाग 80% ऐसे बच्ची जिदो ने भी तक अपनी vaccination को complete नहीं किया है ऐसे में आपके जो parents हैं आपके जो guardians हैं जो आपको इस्कूल बेचते हैं आपको पढ़ाते हैं और चाहते हैं कि पढ़ाई के साथ-साथ आप healthy भी रहे और safe भी रहे ऐसे में क्या आपके parents चाहेंगे कि आप offline mode में school जाके examination को attend करें और infected होके घर लोटें क्योंकि जो covid के fourth wave है आपको मालूम होगा दोस्तों जैसे ही covid की पहली वयवाई थी पर दूसरी वयवाई थी उसके बाद आपने omicron का खत्रा देखा अब आप xe variant का खत्रा देख रहे हैं तो दोस्तों बढ़ते covid के graph के साथ-साथ covid भी खतरनाक होता जा रहा है ऐसे में जितने भी board examination conduction bodies हैं चाहे वो CISC हो चाहे वो CBSC हो तो दोस्तों विभी ने state body क्यों ना हो बढ़ते कोविड के graph को देखते हुए गावर्मेंट ने अभी तक कोई भी official announcement तो नहीं की है लेकिन जिस तरह से बच्चों ने trend चला दिया है twitter में की hashtag student life matter और hashtag cancel over board exam 2022 इसको देखते हुए आपके 2022 के semester 2 के board examination और term 2 के board examination class 10 है class 12 उनके board examination को लेकर जो खत्रा बढ़ता दिख रहा है इसके चलते board examination को cancel भी किया जा सकता है अब जो भी दोस्तों government और आपके board examination के भी जो भी बाते होंगी उसके फैसले के बाद ही कुछ decision लिया जा सकता है कि आपके 2022 के semester 2 या term 2 के board examination के साथ क्या होने वाला है अब यहाँ पर यह बात आती है कि what happened if our board examination will be cancel तो दोस्तों अगर आपके board examination काई by the chance cancel हो जाते हैं तब आपके semester 1 के जो भी आपके term 1 के जो result आए हैं उसके marks के साथ साथ आपने जो pre board examination attend किया है उसके साथ साथ और आपने जो theories practical दिये हुए हैं उनके number को दोस्तों count करके add करके आपको mark sheet provide कर दी जाएगी अगर COVID-19 के चलते examination cancel होते हैं तो बट अभी तक council या आपके board examination member साथ साथ गवर्मेंट के तरफ से इस तरह की कोई भी बाते सामने नहीं आ रही है लेकिन जिस तरह से news media report में board examination को cancel करने के जोरों से मान चल रही है ऐसे में कुछ भी हो सकता है यह तो मत सोचिए कि हमारा examination conduct ही हो जाएगा या तो cancel ही हो जाएगा क्योंकि दोस्तों आपको याद होगा semester 1 में examination online होते होते या offline conduct हो गया था तो दोस्तों council है board examination है कुछ भी कर सकता है अपने situation के हिसाब से तो ऐसा नहीं कि council situation होती है बिल्कुल change होती है जैसा माहल देश में रहेगा उसी हिसाब से आपके board examination कंड़र कराने पड़ेंगे क्योंकि different state में different situation चल रहा है कई सारे जखा बच्चे positive पाए गया है teacher positive पाए गया है school को seal up कर दिया गया है जिसको चलते हुए board examination में खतरा मंड़रा रहा है अगर आपको CISC और CBSC से related कोई भी latest information आपको चाहिए तो जब तक आप ICSC help को इस YouTube channel से जुड़े हुए है आपको किसी भी प्रकार में कोई समस्या नहीं होने वाली है और दोस्तों साथी साथ मैं आपको बता दूँ अगर अभी तक आपने हमाने bell notification को नहीं on किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके bell notification पर क्लिक कर देजिए ताकि जाएसे हम कोई latest video upload करते हैं आपके पास notification पहुंच जाए